आज आरक्षण को लेके ही भारत बंद है और आरक्षण के मामले में जब RJD को आप सुनेंगे तो इससे आपको साफ और सीधा प्रतीत हो जाएगा कि नीतीश कुमार से बैर नहीं और मोदी जी की खैर नहीं। मतलब नीतीश कुमार के ऊपर जो RJD का बयान आया है वो साफ तौर पे ये दर्शाता है कि नीतीश कुमार से उनकी कोई नाराजगी नहीं है और BJP को वो बख्शने और छोड़ने वाले भी नहीं है। इसके पीछे का क्या कारण है कि आखिरकार नीतीश साथ हैं भी, उसके बाद भी नीतीश कुमार से कोई बैर नहीं चाहती है RJD और मोदी जी को छोड़ भी नहीं रही है। इसी के ऊपर हम बातचीत करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मैं हूं रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. मैं आपको बता दूं कि RJD के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह जब पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे उस दौरान उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार जो है वो BJP का पाप ढो रहे हैं। मतलब BJP जो है वो सामने से नहीं आती, पीछे से आके अपना काम कर देती है। नीतीश कुमार के ऊपर सवाल उठने शुरू हो जाते हैं, इस वजह से नीतीश कुमार जो है वो पाप ढो रहे हैं, पाप के भागीदार बन जा रहे हैं BJP के, बल्कि नीतीश कुमार ऐसा चाहते नहीं है। मतलब ये है कि जो RJD है वो नीतीश कुमार से अपने रिश्ता जो है वो खराब नहीं करना चाहती, रिश्ता उनसे बनाए रखना चाहती है। लेकिन चूंकि जब अब विपक्ष की भूमिका में वो है तो आखिरकार वो किसे टारगेट करे, और सीधे सीधे तौर पे वो टारगेट कर रही है BJP को। इसके कई सारे कारण हैं। जगदानंद सिंह ने जब ये कहा कि नीतीश कुमार पाप ढो रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि नीतीश कुमार को उन्होंने साइडलाइन कर दिया इस आरक्षण विरोधी गतिविधियों से। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि आरक्षण विरोधी पार्टी तो सिर्फ BJP है, मतलब BJP ही आरक्षण का विरोध करती है, नीतीश कुमार नहीं करते। अब नीतीश कुमार को अपने फेवर में करने का, उनके बचाव करने का आखिरकार जगदानंद सिंह का मोटिव क्या था, यही मैं आपको बताने वाला हूं। तो इसके कई सारे कारण हैं। पहला कारण यह है कि नीतीश कुमार से बैर करके ये नहीं चाहते हैं जगदानंद सिंह कि आने वाला जो विधानसभा का चुनाव हो उसमें उनके सारे मार्ग निरस्त हो जाएं। मतलब ये कि नीतीश कुमार उनके पार्टी में ना शामिल हो। हो सकता है नीतीश कुमार पलटी मारे, हो सकता है फिर से उनका BJP से जो है वो मन भर जाए, इसलिए वो उकसाने का भी काम कर रहे हैं नीतीश कुमार को। नीतीश कुमार को बोल रहे हैं कि भाई आप पाप ढो रहे हैं BJP का और इस वजह से आपके ऊपर आरोप लगाए जा रहे हैं, जबकि आप आरक्षण विरोधी नहीं है, आरक्षण विरोधी तो सिर्फ BJP है। तो मतलब ये कि उनको भड़का रहे हैं, उनको उकसा रहे हैं। आपको याद होगा किस तरीके से कई बार प्रयास किया गया RJD की तरफ से और वो कामयाब भी रहा, और RJD की तरफ से हर बार ये प्रयास किया गया कि नीतीश कुमार जो है वो पाला बदल ले। जब 2024 में उन्होंने पाला बदला था तब से ये कयास लगाए भी जा रहे हैं कि नीतीश कुमार इस बार फिर पाला बदल लेंगे। और विधानसभा चुनाव से पहले RJD ऐसा दाव खेलना भी पसंद कर रही है कि अगर ऐसा संभव हो पाया तो नीतीश कुमार जो है उनके पाले में आ जाएंगे, और अगर नीतीश कुमार उनके पाले में आ गए तो फिर Tejashwi को मुख्यमंत्री बनने से कोई नहीं रोक सकता। इसी वजह से RJD ने यह अलग दाव खेला है आरक्षण को लेके, क्योंकि आरक्षण को लेके आज बिहार भी बंद है, बिहार क्या बल्कि पूरा भारत बंद है और पूरे भारत से अलग-अलग तरीके की खबरें भी आ रहे हैं कि किस तरीके का प्रदर्शन हो रहा है। बिहार के भी अलग-अलग जिलों से कई खबरें आ रही हैं कि किस तरीके से वहां पे भारत बंद का जो है वो माहौल देखने को मिल रहा है। इसी बीच ऐसा बयान आना कि भाई नीतीश कुमार आरक्षण के सपोर्टर हैं, आरक्षण के साथ हैं, वो तो BJP का बस पाप ढो रहे हैं। तो इस वजह से वो नीतीश कुमार को उकसा भी रहे हैं कि वो BJP को इसके ऊपर खुद घेर, नीतीश कुमार ही घेरना शुरू करें। और इसके अलावा अगर BJP नहीं मानती है तो वो पाला बदल के RJD में सम्मिलित हो जाए, RJD में शामिल हो जाए। और अगर ये दाव RJD का सफल हुआ तो इसमें कोई शक नहीं, इसमें कोई संशय नहीं कि तेजस्वी यादव अगले मुख्यमंत्री हो जाएंगे, क्योंकि आज तक 20 सालों से यही देखा गया है कि जिधर नीतीश कुमार रहे हैं उधर की सरकार रही है। और ऐसे वक्त में जब यहां पे आरक्षण को लेके हर मामले को तूल पकड़ाया जा रहा है, हर मामले को लेके अलग-अलग तरीके की बातें कही जा रही है, उस वक्त में इस तरीके का बयान आना कहीं ना कहीं नीतीश कुमार को थोड़ा सा परेशान भी कर सकता है। और अगर इनके बहकावे में आ गए नीतीश कुमार तो फिर ऐसा होगा कि नीतीश कुमार पाला बदल सकते हैं, साथ जा सकते हैं RJD के, और अगर ऐसा हुआ तो BJP के लिए ये बहुत बड़ा नुकसान होगा विधानसभा चुनाव से पहले, क्योंकि BJP की सारी तैयारियां नीतीश कुमार के साथ है, नीतीश कुमार को लेके है, और उसमें अभी आरक्षण का मामला जो है वो सबसे ज्यादा, सबसे बड़ा तूल पकड़ाया जा रहा है। आरक्षण को लेके कई सारी बातें भी कही जा रही है। चिराग पासवान पहले से ही कहीं ना कहीं केंद्र सरकार के विरोध में मोर्चा खोल चुके हैं और आज जब भारत बंद है तो इसके सपोर्ट में है चिराग पासवान। और अगर ऐसा नीतीश कुमार भी करते हैं तो RJD के लिए विधानसभा का भी राह जो है वो आसान हो जाएगा। बाकी इस खबर को लेके, इस बातचीत को लेके, जगदानंद सिंह के बयान को लेके आप क्या सोचते हैं, आपके जहन में क्या कुछ चल रहा है, कृपया कमेंट कर दीजिए और अपना विचार हम तक पहुंचा दीजिए। बाकी आप देख रहे हैं Janta Junction और मेरा नाम रजत है।